So hello everyone, my name is Manpreet Singh और आज हम करने वाले हैं हमारे करंट Electricity का पार्ट फोर्थ, जो कि है Electric Circuits. सो, अभी तक हमने ये समझ लिया चार्जेस क्या हैं, इलेक्ट्रिक करंट क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। अब हम समझेंगे कि किस तरीके से Electric Circuit होते हैं और Electric Circuit की क्या इंपॉर्टेंस है और इस इलेक्ट्रिकल सर्किट का क्या रोल होता है और इस इलेक्ट्रिकल सर्किट के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स लगते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये, अ, सेशन रहने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इसके अंदर मैं आपकी सारी बेसिक से जो एडवांस चीज़ें हैं वो मैं कवर करूंगा और साथ-साथ आपको कुछ अच्छे-अच्छे एग्जाम्पल्स भी दूंगा जिसको आप इससे रिलेट कर सकें। ठीक है, तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कि समझते हैं कि Electric Circuits क्या होते हैं। ठीक है, ओके। तो जब भी हम Electric Circuit की बात करते हैं तो देखिए नाम को हमेशा, कभी भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं तो नाम को हमेशा बाइफरगेट करें। Electric Circuit यानी कि सर्किट की यहाँ पर बात हो रही है और सर्किट हम कहाँ सुनते हैं सर? सर्किट हम सुनते हैं जब कोई रेस होती है तो एक सर्किट होता है, है ना, आप सभी ने सुना है। फॉर एग्जाम्पल एक एफ वन की रेस चल रही है, लेट से, अ, एक बाइक की रेस चल रही है, कोई भी रेस चल रही है, तो आप लेट से यहाँ से स्टार्ट हुए और पूरा घूम के आप वापस यहाँ पर आ गए, तो हम कहते हैं उसने एक सर्किट कर लिया, फिर वो वापस घूमा, वापस यहाँ आ गया तो सेकंड सर्किट कर लिया। तो सर्किट यहाँ पर क्या था? सर्किट असल में यहाँ पर ये क्लोज्ड आप कह सकते हो पाथ था, ये जो वे था उसको जब हमने क्लोज कर दिया तो that is known as circuit. अब हमारे इस रेफरेंस में सर्किट क्या है? तो सर्किट बेसिकली एक तरीके का आप कह सकते हो लूप है। क्या है? लूप है। और उस लूप के अंदर अलग-अलग हम अलग-अलग डिवाइसेस लगाते हैं, जैसे कि जो Electricity को बना रहा है, जो Electricity को कंज्यूम कर रहा है, कुछ स्विचेस हो जाएंगे ऑन ऑफ करने के लिए, है ना, वायर हो जाएंगी। तो इन सबको मिला के हम एक लूप बनाते हैं और यह लूप हमारा कहलाता है Electric Circuit. अगर मैं यहाँ पर इसकी डेफिनेशन एक बार पढ़ूं तो ये वही कहता है, an electric circuit is a closed path. Very very important कि ये क्लोज्ड पाथ होना चाहिए, not a open path. Open path का मतलब है अगर आपने कहीं से सर्किट बनाया और वायर को ओपन रख दिया, कहीं से वो ओपन है तो आपका कुछ भी नहीं होगा। तो आपके घरों में जो लाइट्स आ रही है ना, ये हर चीज़ एक सर्किट में कनेक्टेड है, तो ये क्लोज सर्किट बना हुआ है। कहीं पर भी अगर आपने वो सर्किट को ओपन कर दिया तो ये लाइट्स, ये पंखे, ये सब कुछ नहीं जलेगा। ठीक है, तो सर्किट का क्लोज होना बहुत जरूरी है। तो electric circuit is a closed path, एक बंद पाथ है in which electrons move to produce electric current. याद करो मैंने आपको करंट Electricity में इंट्रोडक्शन में बताया था कि करंट Electricity या फिर करंट, अ, जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट होता है वो कैसे बनता है। तो बेसिकली ये जो छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, है ना, ये मूव करते हैं उस वायर के अंदर। अब वो वायर के अंदर तो मूव कर रहे हैं, but this is not कंपल्सरी की, मतलब दिस इज नॉट कंपल्सरी कि अगर इलेक्ट्रॉन वायर में मूव कर रहे हैं तो करंट बन जाएगा, हमें इसको क्लोज करना पड़ेगा, यानी कि यही इलेक्ट्रॉन इसमें ऐसे घूमते जाएंगे, घूमते जाएंगे, घूमते जाएंगे। अब इनको घुमाने के लिए मैं इसमें बीच में कोई ऐसा डिवाइस लगा दूंगा, बट असल में इस क्लोज्ड पाथ के अंदर ये इलेक्ट्रॉन्स यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं और ये मूव करके हमारा इलेक्ट्रिक करंट बनाते हैं, तो उस सर्किट के अंदर हमारा इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। तो ये एक Electric Circuit की एक बेसिक डेफिनेशन हो गई है। अलग एक और डेफिनेशन देखें, electric circuits are important concepts that have practical applications in our daily life. जैसा कि मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया, आप मुझे देख पा रहे हैं, आप पीछे ये स्क्रीन को देख पा रहे हैं, यहाँ पर अभी स्टूडियो में लाइट्स चल रही हैं, तो हर जगह ये इलेक्ट्रिक सर्किट्स ही तो हैं। आप घर में बैठे ये वीडियो देख रहे हैं अपने फ़ोन पे, अपने फ़ोन को चार्ज किया, आप अगर लैपटॉप पे देख रहे हैं, लैपटॉप आपने चार्ज किया, इंटरनेट सब चल रहा है, उसके लिए भी हमें करंट चाहिए। तो हर जगह आप इन सर्किट से घिरे हुए हो, हर जगह ये सर्किट्स हैं। जहां पर आपको कोई चीज़ मिल रही है, लेट से लाइट मिल रही है, हवा मिल रही है, एसी चल रहा है, फ्रिज चल रहा है, तो वहां पर क्लोज सर्किट ही होता है, जैसी क्लोज पाथ होता है, यानी कि Electric Circuit होता है। तो जहां पर करंट बन रहा है दैट मीन्स वहां पर एक इलेक्ट्रिक क्लोज्ड सर्किट है, क्लोज्ड पाथ है, ठीक है। तो ये हमारे डेली लाइफ के अंदर काफी ज्यादा इसके यूज होते हैं। It's a very simple concept that incorporates three different components. जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक Electric Circuit के अंदर तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं जिससे ये सर्किट मिलके बनता है। पहला, सबसे पहला इंपॉर्टेंट इसके अंदर होता है सोर्स ऑफ एनर्जी। मान लो आपने एक सर्किट बनाया, उस सर्किट के अंदर आपने करंट तो आपको प्रोड्यूस करना है, तो वो वायर में इलेक्ट्रॉन्स घूमेंगे, बट वो अपने आप थोड़ी घूमेंगे, हमें उसको घुमाना पड़ेगा। ये हमने पोटेंशियल डिफरेंस में समझा था कि potential difference is a cause जो इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाता है। तो उसको फ्लो कराने के लिए पहला डिवाइस या पहला कंपोनेंट हमें क्या चाहिए, जो कि सोर्स है। अब source can be cell and battery, हम आगे जाके अच्छे से पढ़ेंगे। तो एक हमारे लिए क्या है, हमें एक सोर्स चाहिए इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। दूसरा, a close loop of conducting material. तीन चीज होते हैं, एक तो सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, एक डिवाइस। अच्छा, डिवाइस यहाँ पर बेसिकली होता है कि जिस जो बेसिकली इलेक्ट्रिक करंट को यूज करेगा। आप खुद सोचो, अगर मैं एक सर्किट में कोई डिवाइस लगा ही नहीं रहा तो मैं करंट किसके लिए बना रहा हूँ? करंट बनाने के लिए कोई ना कोई इसको यूज करने वाला भी तो होना चाहिए। तो उसको यूज करने के लिए हमने फैन लगा दिया, बल्ब लगा दिया, कोई मोटर लगा दी। तो ये जो डिवाइसेस हम लगा रहे हैं ये इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक एनर्जी को यूज करते हैं। तो इसीलिए हमें एक डिवाइस भी चाहिए होता है, अदरवाइज वो सर्किट का मतलब क्या है जिसमें डिवाइस ही नहीं है। तो एक तो सोर्स हो गया, दूसरा हमारा डिवाइस हो गया, and the third important part जो कि है कंडक्टिंग मटीरियल।
आप मुझे बताओ सर्किट के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? आप घरों में जब वायरिंग लगवाते हैं, आप अपने फादर से पूछ सकते हैं, अपने पेरेंट्स से पूछ सकते हैं कि जब घर में वायरिंग होती है तो कॉस्ट किस चीज़ की आती है? तो ऑब्वियसली बात है आपको वायर लानी पड़ेगी, बिना वायर के आप कैसे घर में इलेक्ट्रिकल जो आपका सर्किट है उसको बनाओगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हम कह सकते हैं वायर। तो ये जो वायर है इट्स अ बेसिकली आप कह सकते हो कि जो इस पूरे लूप को, इस पूरे सर्किट को कनेक्ट करती है। और ये जो हमने सोर्स पढ़ा, ये जो डिवाइस पढ़ा, ये उन्हीं वायर से कनेक्ट हुआ होता है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि ये तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट से मिलके हमारा Electric Circuit बनता है। ठीक है, अब चलिए इनके बारे में थोड़ा सा और अच्छे से समझ लेते हैं। वैसे मैं आपको समझा देता हूँ कुछ इस तरीके से हमारा Electric Circuit होता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, एक हमने लैंप लगाया हुआ है। So this lamp is our what, ये हमारा एक डिवाइस है। क्या है? डिवाइस। जैसा कि मैंने आपको बताया ना, तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं, वैसे चार पाँच छह भी हो सकते हैं, बट बेसिकली डिवाइसेस ही होते हैं। एक हमारे पास ये डिवाइस है, एक हमने इसमें स्विच लगाया, उसका भी मैं आपको बताऊंगा। फिर एक हमने बैटरी लगाई है, है ना। ये हमारा क्या है? सोर्स ऑफ एनर्जी। तो आपके एक सर्किट में सोर्स ऑफ एनर्जी होना चाहिए जो करंट को बेसिकली इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्रोड्यूस करे, दूसरा डिवाइस जो इसको यूज करे, तीसरा जो इनको कनेक्ट करे, दैट इज अ वायर। तो आप ये ब्लैक कलर और रेड कलर की आप जो देख रहे हैं दैट इज आर वायर, और यही होता है हमारा बेसिकली कंडक्टिंग मटेरियल, जिससे वजह से ये पूरा सर्किट जो है वो कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे इन दोनों के अंदर क्या फर्क है। मैंने आपको एक पॉइंट बोला था कि this closed, this electric circuit should need to be closed. ये हमेशा क्लोज रहता है, ओपन नहीं रहता। तो अगर ये क्लोज्ड रहेगा तो ऑब्वियसली बात है कहीं से भी अगर ये खुला रहा तो आपके जो करंट है वो फ्लो नहीं होगा। अब आप खुद सोचिए, घर के अंदर भी ये सारी चीजें हैं। आपके घरों में स्विच बोर्ड है, आपने देखे होंगे स्विच होते हैं। हमें पंखा चलाना है तो हम स्विच को ऑन कर देते हैं, हमें लाइट जलानी है तो हम स्विच को ऑन कर देते हैं, जब यूज़ नहीं करना होता हम उनको ऑफ कर देते हैं। तो बेसिकली जब हम स्विच को ऑन ऑफ करते हैं तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, तो बेसिकली हम उस सर्किट को ओपन और क्लोज कर रहे हैं। तो जब आप स्विच को ऑन कर देते हैं और आपका पंखा चल जाता है, इसका मतलब आपने सर्किट को क्लोज कर दिया। तो ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग कि जब भी सर्किट क्लोज हो जाता है आपका करंट फ्लो होता है। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका स्विच अभी देखो बंद है, ऑन है, ऑन किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं आपका सर्किट कनेक्ट हो गया। तो जैसे ही कनेक्ट हो गया तो आपका ये बल्ब जल जाएगा। बट वहीं पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर स्विच ऑफ है, तो स्विच ऑफ का मतलब आप देख सकते हैं ये वायर अब इससे कनेक्ट नहीं है, तो ये तो ओपन सर्किट हो गया, और open circuit is not electric circuit, तो इसमें करंट फ्लो नहीं करेगा, तो आपका ये जो बल्ब है ये ग्लो नहीं करेगा। आई होप आपको ये बेसिक चीजें समझ में आ गई होगी Electric Circuit से रिलेटेड।
अब इसमें यह समझते हैं कि अब जैसा कि मैंने आपको बोला कि इसमें तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं, तो पहला इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है दैट इज नोन एज हमारा सोर्स। सोर्स यानी कि जो यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रहा है। वैसे मैंने आपको आइडिया दे ही दिया, एक बार पढ़ लेते हैं। The first component in electric circuit is the source of electrical energy that allows electron to move. यानी कि ये जो सोर्स होता है ये क्या करता है, इन इलेक्ट्रॉन्स को मूव करवाता है। और मूव कैसे करवाएगा, इनको फोर्स लगाता है, इनको धक्का देता है। ये हमने पोटेंशियल डिफरेंस में समझा था। तो वो पोटेंशियल डिफरेंस ही बेसिकली एनर्जी होती है जो इलेक्ट्रॉन्स को वो देते हैं और जिनसे इलेक्ट्रॉन ये मूव करते हैं। तो इसीलिए हमें सोर्स का होना तो बहुत जरूरी है। तो ये हमारा पहला कंपोनेंट होता है। It's a source could be a battery, solar cell, hydraulic power plant. Very very important. Hydroelectric power plant हो गया, सेल हो गया, बैटरी हो गया, ये सब सोर्स है। ये सब इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनाते हैं, ये सब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं। तो ये सारी चीजें जब आप लगा लेंगे एक सर्किट में तो आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी का जो आप कह सकते हो एरिया, आप उसको कवर कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारे कुछ हमारे सोर्सेज होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आगे समझना है यहाँ पर where there is a positive terminal and a negative terminal and from where charge could flow from one end to the other, this push of electron charge is known as voltage whose potential is measured in volts. तो ये हम ऑलरेडी वैसे पढ़ भी चुके हैं, बट मैं फिर बता देता हूँ कि समझ लो अगर हमने सेल लगाया, आगे जाके मैं आपको सर सभी के circuit diagram भी बताऊंगा, तो इस तरीके से हम सेल को बनाते हैं। अब वहां ऐसा आप सेल बनाने नहीं बैठेंगे जैसा मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड में दिखाया। So this is how you have to draw battery, but ये बैटरी आपको ऐसे नहीं बनानी है because it's not a drawing चीज। अब यहाँ पर किसी को ड्राइंग अच्छी होती है तो अच्छा बना लेगा, नहीं, हमें उसको सिंबल में क्रिएट करना पड़ेगा बिकॉज सिंबल जो होते हैं वो हर कोई बना लेता है और वो एक रिप्रेजेंटेशन होता है सिंपलर वे में। तो हम हर बार बैटरी सेल को ऐसे नहीं बनाएंगे जैसा वो फिजिकली दिखती है, बल्ब ऐसा नहीं बनाएंगे जैसे वो दिखता है, राइट, स्विच ऐसा नहीं बनाएंगे जैसे हमें दिखता है, हम उसको कन्वर्ट करेंगे हमारे जो ईजी रहता है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझनी है कि जब भी हम कोई सोर्स लगाते हैं तो सोर्स में दो पॉइंट होते हैं, एक प्लस और एक माइनस। अब ये जो प्लस और माइनस है ये बेसिकली आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं। ये मैंने आपको उधर भी बताया जब मैंने आपको पोटेंशियल डिफरेंस पढ़ाया था, ठीक है। ऑल्दो इस बैटरी के अंदर हम ये चीज डिस्कस नहीं करेंगे, हम उसको एक circuit diagram में उसको हम डिस्कस करेंगे, वो मैं आगे जाके आपको अच्छे से समझाऊंगा। तो ये हमारा पहला कंपोनेंट हो गया जो कि क्या है, एक इलेक्ट्रिक सोर्स है जो कि हमें बेसिकली एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। चलो सेकंड सोर्स की अगर हम बात करें दैट इज अ डिवाइस. तो सेकंड चीज जो हमारे सर्किट में लगी होती है वो होती है डिवाइस। अब डिवाइस मैंने आपको पहले ही आइडिया दे दिया, ये फैन हो गया, ये बल्ब हो गया, लाइट हो गई, मोटर हो गया, फ्रिज हो गया, एसी हो गया, ये सब आपके डिवाइस है जो आपके सर्किट में लगते हैं, जो बेसिकली ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यूज करके चलते हैं और हमें वो चीज उससे मिलती है, राइट।
आज हमें इस बल्ब से लाइट मिल रही है, इसका मतलब क्या है, इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी जा रही है जो ये काम इससे करवा रही है। तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी हमने पहले उसको पोटेंशियल डिफरेंस से क्रिएट करके दी और फिर हमने उस बल्ब के थ्रू वो लाइट ले ली। तो हमारा मेन यहाँ पर था इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में बदलना, ठीक है। तो बिना डिवाइस के तो मतलब क्या हम ये कर क्यों रहे हैं, हमें तो कुछ ना कुछ डिवाइस से कुछ सेकंड, सेकेंडरी चीज़ लेनी है ना। हमने अगर फ्रिज जोड़ा है तो हमें उसे ठंडक चाहिए, हमें खाना ठंडा रखना है, एसी हमें कमरे को ठंडा रखना है, पंखा हमें हवा करनी है, लाइट हमें लाइट चाहिए, बट इन सबको हम दे क्या रहे हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो डिवाइस लगाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि बेसिकली हमारा मेन पर्पज ही यही है। So the second component is a device, it responds to the current passing through it. तो ये जब करंट इसमें से पास करता है तो ये रिस्पॉन्ड करता है, जैसा कि मैंने आपको बताया अलग-अलग तरीके की एनर्जी को कन्वर्ट करता है। Today a device is something that can plugged into a wall socket and used with the electricity. आज आप इलेक्ट्रिक, अ, अपने जो घरों में बोर्ड होते हैं जाके सॉकेट में आप चार्जर लगा देते हैं, that is also a device. तो जो भी चीज़ आप इस सॉकेट में लगा के जिससे आप करंट की एनर्जी को यूज कर रहे हैं, that is known as device, ठीक है, okay. The loop is generally closed using a piece of conducting material. It is usually a wire, but there are other kinds of material that can close the loop too. वैसे तो अगर आप देखें तो वायर से आप जो है हमारे लूप को क्लोज कर देते हैं, डिवाइस को भी क्लोज कर देते हैं, बट कई बार स्विचेस का भी हम यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। तो यहाँ से हमें यह समझ में आ गया कि जो हमारा सेकंड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है Electric Circuit का, वो होता है हमारा, अ, डिवाइसेस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर समझते हैं कि थर्ड चीज, जैसा कि मैंने आपको बताया था मटेरियल। अब ये जो मटेरियल है ये बेसिकली क्या है, वायर है। तो वायर बेसिकली रेजिस्टेंस ही होता है। वैसे अभी आपको मैं शॉर्ट में बताता हूँ, रेजिस्टेंस का हमारा पूरा मेन एक चैप्टर आएगा, पूरा एक टॉपिक आएगा, बट अभी आप यहाँ रेजिस्टेंस को वायर ही समझ लें। तो बेसिकली ये वायर की बात कर रहा है कि the third component is the wire, every circuit has some resistance to the flow of electron. देखो होता क्या है, सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ कि जब भी आप एक सर्किट बनाते हैं तो ऑब्वियसली आपको वायर यूज करनी पड़ेगी। अब वो वायर आपको फ्री इलेक्ट्रॉन तो दे रही है, आप उसको मूव कराओ, बट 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 इतना आसान नहीं होता। वही वायर, वही वायर आपके करंट को रोकने की कोशिश भी करती है। अब आप सरप्राइज हो गए कि सर ये कैसे, ये भी होता है। आपको क्या लगता है हर चीज़ इतनी आसान है? नहीं, आप उनको पुश कर रहे हो बट वायर ही उनको रोक रही है। तो ये चीज़ को हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो अभी आप बस ऐसा समझ लो, रेजिस्टेंस एक वायर की प्रॉपर्टी होती है जो करंट को फ्लो करने से रोकती है, वही होती है जो करंट को बनाने के लिए हेल्प करती है, और यही होती है जो करंट को रोकती भी है। तो जब आप एक सर्किट में वायर लगा देते हैं तो ऑब्वियसली आपने करंट को रोकने के लिए भी कोई ना कोई वहां पर एक चीज लगा दी है, तो वो भी आपको कंसिडर करना पड़ता है कि रेजिस्टेंस कितनी है, ठीक है। चलो वो हम आगे जाके और बात करेंगे। Electrons collide with other electrons and atoms that make up to the wire and thus convert some of their energy into heat.
अब ये रेजिस्टेंस जो हमने लगाई, वायर जो हमने लगाई, इसने सर्किट तो कंप्लीट कर दिया, बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये करंट को अपोज करता है और जब ये करंट को अपोज करेगा तो ये उसकी काइनेटिक एनर्जी को हीट एनर्जी में बदल देगा। आप सोचो आप जा रहे हैं गाड़ी लेके और बार-बार आपकी गाड़ी के सामने स्पीड ब्रेकर आ रहे हैं, तो आपकी स्पीड बार-बार क्या होगी, चेंज होगी। और जब आपकी स्पीड चेंज हो जाएगी तो वो हीट प्रोड्यूस करेगा, तो आपकी जो ओवरऑल स्पीड है आप उसको कम करेंगे, बट वो एनर्जी कन्वर्ट होती जाएगी हीट में, जो हम चाहते नहीं है। हम नहीं चाहते हमारे सर्किट के अंदर हीट बने, बट वो बनेगी ही बनेगी, आप उसको रोक नहीं सकते। आपने कई बार सुना होगा कि ना सर हमारी तार जो थी वो जल गई, वो गल गई, इसकी वजह से लाइटें चली गई, ज़्यादा लोड आया तो तार, तार जो थी वो मेल्ट हो गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ज़्यादा जब हीट आ गई तो रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि उसको रोकता जा रहा है, रोकता जा रहा है, रोकता जा रहा है, और जिससे वो हीट प्रोड्यूस हो गई, जिससे वो वायर मेल्ट हो गई। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि वायर तो आप लगा लेते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट वायर के साथ रेजिस्टेंस का भी ध्यान रखना पड़ता है, और वो हर मटीरियल का अलग अलग होता है, लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, एरिया के ऊपर डिपेंड करता है। वो एक पूरा एक अलग सीरीज में हम बहुत अच्छे से डिटेल में समझेंगे, ठीक है। चलो, it is simply not possible to transfer energy from one form to another without losing some of heat energy as a heat. यानी कि अगर आप सोचते हो कि मैं 100 जूल इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यहां से वहां पहुंचा दूंगा, सो इट इज इम्पॉसिबल. कुछ पोर्शन हमेशा एनर्जी का हीट में बदलेगा, and that is because of wire. और वायर के बिना सर्किट तो बनेगा कैसे? तो कुल मिला के ये तीन डिवाइसेस, सॉरी तीन कंपोनेंट्स जो होते हैं Electric Circuit के, पहला है हमारा सोर्स, सेकंड है हमारे devices, and third will be our wire which is act as a resistance. ठीक है, चलो यहां तक चीजें समझ में आ गई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई है, डिवाइस, वायर, सोर्स, इनको सर हम सिंबल में कैसे बताएंगे? क्योंकि होता क्या है कि जब आप इनको ड्रॉ करोगे, circuit diagram जब बनाओगे, तो ऑब्वियसली बात है आपको बोलेंगे बल्ब बनाओ, तो सब थोड़ी बल्ब रियल में बनाने लग जाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है। अगर आपको कोई बोल देगा चलो ये फ्रिज बनाओ, फ्रिज इससे कनेक्ट है, पंखा इससे कनेक्ट है, तो आप थोड़ी पंखा फिजिकली बनाओगे। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि उसको सिंप्लीफाई रखने के लिए कि हर कोई इंसान उसको बना ले, तो हम उसको एक स्मॉल कह सकते हो शॉर्ट डायग्राम या एक circuit diagram या फिर एक कोड डायग्राम के रूप में याद करते हैं, ताकि वो इजी रहता है याद करने के लिए। ताकि आगे जाके अगर आपको कोई बोले सेल बनाओ, बैटरी बनाओ, तो आप सीधा वो circuit diagram बना के उसको बता सकते हैं कि ये सेल है, ये बैटरी, और अगला समझ भी जाएगा अगर उसको नॉलेज है। ठीक है, तो यहीं पर हम क्या करते हैं, इन सारी चीज़ों के हम सिंबल याद कर लेते हैं, फिर एंड में मैं आपको खुद से एक circuit diagram बना के बताऊंगा जिसमें मैं सारे सिंबल्स का यूज आपको करके बताऊंगा। ठीक है, चलिए पहली चीज है यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है हमारा सेल। अब जैसे कि आपने स्टार्टिंग में देखा था हमने एक सेल बनाया, बैटरी बनाई, तो हमने पूरा उसको उसी शेप में बनाया, उसी तरीके से दिखाया कि जैसे एक सेल दिखता है। बट रियलिटी में ऐसा नहीं करना है, हमें Physics के अंदर सेल को इस तरीके से बनाना है। क्या करना है मैं आपको सब बता भी देता हूं। आपको इस तरीके से दो लाइंस को ड्रॉ करना है, एक लाइन आपकी बड़ी रहेगी, एक लाइन आपकी छोटी रहेगी। जो बड़ी लाइन होती है वो प्लस साइन लगा दो और छोटी वाली को आप माइनस का साइन लगा दो, तो बन गया हमारे सेल का सिंबल। क्लियर है? तो ये सेल का सिंबल है जहां पॉजिटिव एंड है और नेगेटिव एंड भी आपको दिख रहा है। आई होप सबको समझ में आ गया होगा। सेकंड देखते हैं बैटरी। अब सर ये बैटरी और सेल में क्या फर्क है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। जब हम एक सेल लगाते हैं तो हम ऐसे बना देते हैं, चलो सर समझ में आ गया। जब मैं इन्हीं सारे सेलों को जोड़ देता हूं, मान लो आपको मैं कहता हूं ये लो दस सेल, इनको जोड़ दो, तो जब आप दस सेल को जोड़ देते हो ना तो वो बैटरी बन जाती है। तो battery is basically a combination of cell. तो जब बहुत सारे सेल्स को मैं मिला देता हूं, उनको कंबाइन कर देता हूं, so that will make our battery. अब बैटरी सुनने में लग रहा है कि सर बहुत सारे सेल लगे हुए हैं तो हम कैसे बनाएं, तो वो आपको मैं लेट से कहता हूँ चलिए तीन सेल का एक आप बैटरी बनाएं, तीन सेल ले लीजिए और इनको जोड़ दीजिए और बैटरी बना लीजिए। तो आपको पता है कि एक सेल तो ऐसे बनता है, तो आप आगे कनेक्ट करते जाएं। तो पहले क्या करेंगे, एक सेल बना दिया, फिर एक लाइन खींचेंगे, दूसरा सेल लगा दिया, फिर एक लाइन खींचेंगे, तीसरा सेल लगा दिया, लो बन गई बैटरी। तो बैटरी कैसे बनी, आपने सेल को जोड़ते गए। अगर कोई बोलता है दस सेल की बैटरी बनाओ तो दस सेल जोड़ दो, दो सेल की बैटरी बनाओ तो दो जोड़ दो, दो एक, एक से ज्यादा होंगे तो बैटरी कहलाएगा, ठीक है। एक यूनिट को हम सेल बोलते हैं, ज्यादा यूनिट बढ़ जाएंगी तो वो बैटरी बन जाती है। तो वही चीज आप यहाँ देख सकते हैं। अच्छा, रही बात साइन की, तो पहली first plate will be positive and the last plate should be negative. सब पे लगाने की अब साइन की जरूरत नहीं होती है। तो ये हमारा हो गया battery. Now let's move on to the next, that is key या फिर स्विच। अब होता क्या है कि ये जो हम सर्किट है इसको हमें अगर ऑन ऑफ करना है या फिर ओपन क्लोज करना है तो हमें इसमें स्विच लगाना बहुत ज़रूरी है। घरों के अंदर भी स्विच लगे होते हैं, आपके सामने है, आपको अगर लाइट बंद करनी है आप स्विच को ऑफ कर देते हैं, ऑन करनी है तो ऑन कर देते हैं। तो ये स्विच जो होता है ये सर्किट को ब्रेक और कनेक्ट, ब्रेक और कनेक्ट करता रहता है। तो इसीलिए स्विच भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब स्विच तो बहुत तरीके के होते हैं सर, मैं कैसे स्विच बनाऊं, जो मेरे घर में स्विच है वो तो अलग ही डिज़ाइन का है, तो आपको वो डिज़ाइन वाला स्विच नहीं बनाना है, उसको एक सिंबल बनाना है। और स्विच के दो सिंबल होते हैं, बहुत सिंपल सिंपल है। एक तो मैंने आपको पहले भी दिखाया था, एक और है। अब देखो, यदि मेरा स्विच, इफ मेरा स्विच इज ओपन, यानी कि वो खुला स्विच है, तो आपको सर्किट के अंदर या तो आप चाहो ऐसे बना दो, चाहो तो आप उसको ऐसे बना दो। आप मेरा पॉइंट समझना, चाहो तो आप इसको ऐसे बना दो। आप देख सकते हैं दोनों ही केस में सर्किट ब्रेक है, ब्रेक यानी कि यहाँ पर टूटे हुए हैं तो इसमें से करंट फ्लो नहीं कर रहा, इसीलिए अभी मेरा स्विच जो है वो ओपन है। ओपन इन सेंस अभी इसमें करंट फ्लो नहीं कर रहा। आपके सामने ये दोनों सिंबल्स हैं, आप इसको अच्छे से समझ लेना, ठीक है। अब आता है कि मान लो अगर मैंने की को क्लोज कर दिया या स्विच को मैंने बंद कर दिया, स्विच चला दिया, तो अब आप क्या करेंगे, इसमें डॉट बना दीजिए और इसको ऐसे कनेक्ट कर दीजिए। क्या कर दीजिए, कनेक्ट, यानी कि इसको ऐसे मैंने दबा दिया तो ये कनेक्ट हो गया और बीच में मैंने एक स्विच डाल दिया जिससे ये दोनों कनेक्ट हो गए। तो अगर आपको इस तरीके का कोई स्विच दिखे तो आप क्या बोलेंगे कि वो स्विच ओपन है, सॉरी क्लोज्ड है, यानी कि अब इसमें करंट फ्लो कर रहा है। तो ओपन स्विच में कभी भी करंट फ्लो नहीं करता, क्लोज स्विच में करंट फ्लो करता है बिकॉज सर्किट कनेक्ट हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, कुछ और थोड़े से हैं जॉइंट वायर। मान लो अगर एक जगह पर दो वायर कनेक्ट हो रही है तो उसको हम कैसे बनाएंगे, तो मान लो अगर इस तरीके का सर्किट है और यहाँ पर एक और वायर जा रही है, तो जहां पर ये सारी वायर जुड़ रही हैं that is known as joint. तो जॉइंट वो होता है जहां पर बहुत सारी वायर जुड़ती हैं, तो आप इस तरीके से जॉइंट बना लेंगे। अच्छा, अब एक और डाउट आता है, सर मान लो एक वायर ऐसे जा रही है, एक वायर इसके ऊपर से जा रही है, मतलब इसको टच नहीं कर रही है बट इसके पैरेलल जा रही है। आप ऐसे देखो, एक वायर ऐसे और एक वायर ऐसे। अब इसको डायग्राम में कैसे बनाएंगे, तो जहां पर भी वायर टच नहीं करती विद नो जॉइन, तो वहां पर आप एक तरीके का क्या करेंगे, सिंबल यूज करेंगे। मान लो ये मेरी वायर है और मेरी दूसरी वायर जो है वो इसको टच नहीं कर रही है, रिमेंबर दूसरी वायर इसको टच नहीं कर रही, बिकॉज अगर आपने ऐसे बना दिया तो ये तो आपको दिख रहा है कि ये दोनों वायर दूसरे को टच कर रही है, ये तो हमारा जॉइंट बन गया सर, बट असल में ये जॉइंट हमें नहीं बनाना है, हमें कहना है कि वायर कनेक्ट नहीं हो रही, तो आप इस तरीके से इसको बना देंगे। तो इसका मतलब यहाँ पर ये होता है कि ये वायर और ये वायर एक दूसरे को टच नहीं कर रही हैं, they are not joining each other. तो ये भी एक सिंबल है जो आपको यूज करना है, ठीक है। So this will be our third related to key and this is related to joint and this, so this will I will term as fourth, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं, फिफ्थ देखते हैं। Fifth symbol is a bulb. Bulb ज्यादातर आपको सर्किट्स में मिलेगा, तो बल्ब को आप कैसे बनाएंगे, तो bulb although it's a very difficult, तो इस तरीके से आप बना दो उसको बल्ब को, बस this is a bulb, very simple symbol. दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे आपको याद हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी। अमीटर क्या होता है, ये रिमेंबर वो डिवाइस जो करंट को मेजर करता है, तो इसको भी सर्किट में लगाना पड़ेगा, तो इसका सिंबल होता है ए। वोल्ट मीटर जो पोटेंशियल डिफरेंस लगाता है, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, आप मेजर करता है, तो इसको भी हम मेजर डिनोट करते हैं सिंबल we से। तो कुल मिला के ये हमारे सिंबल हो गए। एक मैं आपको अलग से और बताऊंगा, ठीक है, that will be our resistance, ठीक है, वो कौन सा है, रेजिस्टेंस। अब जो रेजिस्टेंस होता है उसको आपको इस तरीके से दिखाना है। तो अगर आप इस तरीके से जिग जैग लाइन बनाते हैं that will be a symbol of resistance. वैसे रेजिस्टेंस को मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा आगे जाके, बट अभी हम सिंबल्स पढ़ रहे हैं तो चलिए इसका सिंबल भी समझ लेते हैं। अब सर आपने सारे सिंबल बता दिए, अब क्या एक हम circuit diagram बनाए जहां पर हम इन सिंबल्स का यूज करते हैं, चलो करते हैं फिर ट्राई, क्या दिक्कत है, ठीक है। चलो एक अपन ब्लैंक स्लाइड लेते हैं और उसमें हम ये ट्राई करते हैं कि किस तरीके से हम, ठीक है, किस तरीके से हम यहाँ पर circuit diagram बनाते हैं, ठीक है। चलो एक डायग्राम अपन खुद से बनाते हैं और इसको समझते हैं। ओके, तो अभी तक हमने बहुत सारी यहाँ पर चीज़ें देख ली थी कि क्या होता है ना, सारे सिंबल्स होते हैं। अब चलो इसको यूज़ करते हैं। मान लेते हैं हमारे पास एक वायर है, मैंने यहाँ पर एक सेल लगाया, सिंबल के साथ मैं इनके आ, उनके साइन भी लगा रहा हूँ, प्लस माइनस। ओके, यहाँ पर एक मेरा बल्ब है, ठीक है, यहाँ पर एक मेरा स्विच है और यहाँ पर एक मेरा वोल्ट अमीटर है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ हो रही है मैं आपको समझा देता हूँ। देखो प्लस ये है तो ऑब्वियसली बात है, अगर मैं बोलूँ करंट कहाँ से कहाँ फ्लो कर रहा है तो मैंने आपको बताया था it will go from positive terminal to negative. तो ये हमारे करंट की वो हो गई, सिम अपने डायरेक्शन हो गई। This is our cell, this is our ammeter, this is our open key. अभी ये ओपन की है तो ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हमारा सर्किट कैसा है, ओपन है। तो अगर आपने इसको क्लोज कर दिया तो ये बल्ब हमारा ग्लो करना स्टार्ट कर देगा। Now this bulb is a basically resistance, because ये करंट को यूज कर रही है, तो कई बार हम इस रेजिस्टेंस के वे में भी इसको बना सकते हैं, नो प्रॉब्लम, है ना। ये हमारा वो, अ, अमीटर है, ये हमारा स्विच है और ये हमारा ये है। लेट से ये स्विच ओपन मतलब क्लोज्ड है तो ये करंट इसमें फ्लो कर रहा है, लेट से करंट आई है। अगर मुझे वोल्ट मीटर लगाना है तो वो मैं पैरेलल लगाता हूँ, रिमेंबर। तो देख सकते हैं आप, मैं सारे सिंबल का यूज करके ही ये सारी चीजें कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आपको circuit diagrams होते हैं जो समझने हैं। आगे जाके जब हम रेजिस्टेंस के क्वेश्चंस करेंगे, उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, तो वहां पर वापस ये सारी चीजें काम आने वाली है, ठीक है। आप देख सकते हैं मैंने अमीटर को सीरीज में जोड़ा, ये मैंने आपको पहले ही बताया था। अगर आपको करंट को मेजर करना है तो अमीटर को आपको सीरीज में सर्किट में जोड़ना पड़ेगा, और अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस नापना है किसी भी दो पॉइंट के बीच में तो आपको वहां पर वोल्ट मीटर पैरेलल लगाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहां पर हमने वोल्ट मीटर को पैरेलल में लगाया है। आई होप सबको ये सारी चीजें क्लियर है। तो कुल मिला के ये था हमारा topic that is known as, uh, electric circuit. तो अगर मैं इसको कंक्लूड करूं तो मैं ये कह सकता हूं कि electric circuit are a closed path in which we have three components. One is the source of energy, second will be your devices which, which includes bulb, switches, ammeter, voltmeter, right? And the third will be your wire, wire which actually a resistance, ठीक है। फिर हमने देखा कि हर एक कंपोनेंट के सिंबल क्या होते हैं और किस तरीके से सब जुड़ के एक हमारा circuit diagram बनाते हैं। तो ये था हमारा topic electric circuit. I hope सभी को समझ में अच्छे से आया होगा, सारी डाउट्स उनकी क्लियर होगी होंगी। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आप एक काम जरूर करें, ScoreShala के इस यूट्यूब चैनल को जरूर SCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर करें। और एजुकेशन जो है जितना आप उसको स्प्रेड करेंगे उतना ही हमारे लिए और आपके लिए अच्छा है। तो प्लीज़ आप सपोर्ट करें। तब तक सभी अपना ध्यान रखते हैं, तब तक सभी को मेरी तरफ से थैंक यू सो मच।